कि एलो एंड वेल्कम टो यूपियस से एंडी एंसर राइटिंग के सेरीज में हम यूपियस के जो प्रीएस एर कोशिशन्स कर रहे हैं यह इतने ज्यादा इंपॉर्टन है कि PCS में आपको डायरेक्ट यहां से कोशिशन्स देख लग मिलते हैं और कई बार कोशिशन्स डायर सिर्फ संदल में के दिखने हैं की एंसर्स यहां लिखने बैठेगे तो एक क्लास में सिर्फ हम अ कूस transit तीan बेडायरेक्ट करते हैं और इंग्लीज में जरूर होते हैं मैं कुछ लिखता नहीं होग जोगता है उनियुक्त अंतर राश्टी व्यापार में पुछा गया है अंतर राश्टी व्यापार में जल्ड अम्रूमध्य और इस थमस्थ के महत्पा उल्लेट करना है इस कोश्चन को सबसे पहले आप एक बार पढ़ें फिर उसके बाद मुझे बताएं इसमें समझ आ रहा है और क्या नहीं बहुत सिंपल सा कोश्चन पुछा गया है अंतर राश्टी व्यापार में जल्ड अम्रूमध्य और इस थमस्थ के महत्त को समझा है इस ट्रेट्स और इस त्रेट्स और इस थमस्थ अब ध्यान से इसकी एक जब भी किसकी बाद होगी इंटरनेशनल जब भी इंटरनेशनल ट्रेड की बात होगी हमारे पास कुछ पुइंट्स आएंगे कौन-कौन से इंवायरमेंट ध्यान रखोंग यह प्रोच आप उतने नोट में एड़ करेंगे इंवायरमेंट्स कनेक्टीविटी का एक पॉइंट आपके मन में रहना चाहिए समस्ते वे चलिए आपके मन में जियोप्वाइनिकस का एक कोइंट आपके मन में रहना चाहिए और वोल्यूम का पॉइंट आपके जैसे कि इंटरनेशनल ट्रेड में इन्मायरमेंट कमहाथ, कनेक्टिविटी कमहाथ, डिपिंडेंसी, जोग पॉइंट, सेक्योरिटी, जियो पॉलिटिक्स, एफिसियन्सी और वॉल्मु यानि इन आठ पॉइंट्स पे तीन ये और इन आठ पॉइंट्स पे इंटरनेशनल आपको समझना है और आगे बनता है, फिर आपको इन पे मेहनत करके एंसर निकालना है, क्या करनेंगे, हम आपको आपको कुछ पॉइंट्स देंगे, जो इस एंसर के लिए क्या होने वाले है, important है, सबसे पहले तो, इस answers के लिए important है, उन पे आपको अपने notes में content निकालना ह आपको समझा दूँ, वो तो रहेगा, साथ में enriched content कुछ यहाँ पे जो मिलेगा वो रहेगा, लेकिन आपको कुछ अपने notes में extra points add करने पढ़ेंगे, कही न कहीं से, फिलाल इस approach को देख लिया मैंने, क्या बहुत simple approach थी, कि जब भी international trade की बात आएगी, आप environment, connectivity, dependency, choke points, उसके बात security, geopolitics, efficiency और volume पे बात जरूर करेंगे, क्या हम in factors पे बात करने के लिए ready हैं, क्या हम in factors पे बात कर सकते हैं, यहाँ रखेगा हमेशा हमको in factors पे बात करनी पढ़ेंगे, यह हमारे factors हैं international trade के, जब भी international trade की बात आएगी, जब भी international trade की बात आएगी, हम in factors पे बात जरूर करेंगे, अब हम आगे बढ़ते हैं, एक से लुपना, चलिए, अब हम अपने focus करते हैं points पे, कि हमने सबसे पहले अगर एक volume का point लिया, अगर हम volume की बात करेंगे, तो अब उसमें देखते हैं, इस्ट्रेट और इस्थमस का point देंगे, या हम volume के लिए, इस्ट्रेट और मलक्का का point बता सकते थे, और यहाँ पे, इस्थमस का point बताया जा सकता है, जैसे की, यह हमारे global trade के लिए बहुत जादा महत्पूर्ण है, और यह भी हमारे, यह कहाँ पे है, Thailand में, इसका point बता सकते थे, अगर हम efficiency की बात करें, तो क्या हम global trade का example नहीं दे सकते, यह किसके किसके बीच में है, UK and France के बीच में, अच्छा efficiency की बात आ रही है, तो क्या हम, इस्थमस और switch की बात नहीं कर सकते, यह कहाँ पे है, यह इसकी बात नहीं कर सकते, क्या हम इसकी बात नहीं कर सकते, यह trade को क्या कर देता है, shorter कर देता है, जो इतनी लंबी-लंबी trades है, उनको क्या कर रहा है, छोटा कर रहा है, क्या हम इसकी बात नहीं कर सकते, सिंपल ऐसा समय लीजे सौट कट की बात की बात ठीक है क्या हम अगर जियो पॉलिटिक्स की बात करें अगर हम जियो पॉलिटिक्स की बात करें तो जो हमारी तर्किस स्टेट्स है जो हमारी तर्किस स्टेट्स है किसके किसके भीज में गॉस्पोरस एंड तर्किस स्टेट की बात करें यह जो हमारा चोक पॉइंट है बिट्वीन दा वाइंट जोकॉइंट , shot तो इस थमस ऑफ पनामा यह ट्रेड इग्रीमेंट के बारे में यहां से बात कर सकते हैं क्या हम यहां से ट्रेड इग्रीमेंट के बारे में कुछ पॉइंट लिख सकते हैं वियापाड इग्रीमेंट के बारे में कुछ पॉइंट यहां से तुर्किस स्टेट्स के बारे में बता कि इसका एक्जामपल और इस थमस ऑफ पनामा के बारे में बता कि जियो पॉलिटिक् एग जामपल मेरे मन में जो भी आ रहा है इस्ट्रेट ओफ हॉर्मूच की बात की जा सकती है और अगर इस्थमस की बात करें तो इस्थमस ओफ पॉरिन्थ इस्थमस ओफ और इन्जियन टाइम से है ये ट्रेड के लिए कि एंड मिलेट्री कॉमेंट कि इसके बारे में बता सकते हैं जल्दी से इक पॉइंट में कहां कहां पे इसके किसके बीच में आयो नियन एंड इजिएन सी के बीच में डीच में अब अप ध्यान से देखें के बारे में बारे में बता कि आपको हैं इन स्टेट का एग्जामपल आप इंटर्नेशनल इन इस्टेट्स का सिफ Nest और इस्थमस्का की महत्तु को बता रहे हैं इनके महट को बहुत आसानी से बता रहे हैं एक सगन रुकित है मैं एक पेड़ चेट के लिए अब अगर एक पॉइंट्स में हम अगर इन्वायर्मेंट को बताने का प्यास करें अगर हम स्टेट के बारे में बता है तो स्टेट और गिब्राल्टर हमारे मन में आ जाता है ठीक है क्या हम क्या हम रा कैनाल प्रोजेक्ट के बारे में नहीं बता सकते जो हमारे बारे बारे प्रणिय में प्रुभाव से जुड़ी हुई है अगर कनेक्टिविटी की बात करनी है अगर हमें वाल्यूम इड्फिचिएंसी जीव पॉलिटिक सेक्यूरिटी जोग पॉइंट्स बता दिया इन्वायर्मेंट बता दिया, connectivity पर बात करते हैं, connectivity के बादे में बात करने हैं, तो straight off यही, ग्रिब्राल्टर का example दे सकते हैं, यानि ये किनके किनके बीच में, Mediterranean Sea and Atlantic Sea के बीच में, और अगर आपको स्थमस का example देना पर जाए, तो आप स्थमस ओफ, तेहुवान, तेपक का example देके आप उसनी आगे बढ़ सकते, यानि ये किनके connect किस को करता है, ये किस को connect करता है, ग्रिफ ओफ, Mexico and Pacific Ocean को connect करता है, सेम, अगर dependency की बात करें, dependency की बात करें, तो आप, इस ट्रेट आफ, मलक्का को बता सकते हैं, इस ट्रेट आफ मलक्का को बता सकते हैं, ये oil import जैसे हो गया, है ना, पढ़ा होगा आपने, oil import हो गया, और, maritime passage होते हैं, उनके बारे में यहां से अंपोर्ट कर सकते हैं, इस ट्रेट आफ मलक्का के बारे में, और सेम economics boundary के लिए, सेम economics boundary के लिए, इस ट्रेट आफ मलक्का का points एट कर सकते हैं, इस ट्रेट आफ में यह point अर्ट जैसे की अगर इस ट्रेट की बात की जाए, चोग points में अगर इस ट्रेट की बात की जाए, तो इस ट्रमस और, पेरी कॉप का point आप add कर सकते हैं, इसका, तो ध्यान से समझने वाली बात है जो मैंने आपको इस कुछ पॉइंट में समझाने का प्यास किया यह तो content है यह मैंने आपको example दिये से आप सिर्फ सुनते हैं कुछ नहीं लिखेंगे सिर्फ आपको सुनना है सिर्फ सुनने पर focus करना है बहुत easy मैं बोल रहा हूँ अगर आप सिर्फ सुनने पर focus करेंगे मैं एक मिट के लिए जड़ा slack को कम करते हूँ आप सिर्फ हम सुनने पर focus करेंगे और बहुत easily आप समझने का प्रयास करेंगे कि यह कोश्चन क्या करता तो मैंने इतनी जल्दी से जारा content लिखने का प्रयास क्यों किया ठीक क्यां से question पढ़िए क्यां से question पढ़िए क्यां से question पढ़िए अंतराश्टी व्यापार में जल्द अमरों पर इस्थमस के महत्तु को उलेक करें इस्थमस के महत्तु का उलेक करें अब समझना क्या था हमारा main focus किस चीज़ था main focus था international trade में इस्थमस एंड इस्टेट्स ठीक तो अगर हमें कुछ इस्थमस पता हो और कुछ इस्थमस पता हो और कुछ इस्थमस पता हो तो हम बहुत इसली उस स्थेट की बाद फीकुस स्थेट को पता देंगे कि कौन सा कौन सा इस्थमस ठीक अच्छा internet अब मैंने एक चीज और देखी कि international trade में अंतर राश्टी व्यापार में international trade में वो कौन-कौन से point है international trade में वो कौन-कौन से point है जैसे एक environment connectivity, dependency, choke point, connectivity, geopolitics, efficiency, volume यह कुछ points है जो international trade को क्या करते हैं प्रभावित करते हैं यह कुछ points है जो international trade को प्रभावित करते हैं अब जब भी international trade पे question आएगा अब जब भी international trade पे question आएगा तो आपको करना कुछ नहीं है आपको सिर्फ in points पे answer लिखना है ठीक अब in points पे सिर्फ वो टॉपिक्स लिखने हैं जो इक्सकोश्चन्स में पूछे के हैं जैसे इस्टेट और इस्थमस की बात कीगी तो अब आप इस्टेट और इस्थमस को इन पॉइंट से लिंक कर दीजिए और कुछ नहीं करना है ठीप लेकिन अब समझना क्या था में तो समझना यह और इस्थमस और इस्थमस और स्टेट की बात की घी है तो एगर में कुछ इस्थमस पता हूं कुछ स के लिंक करेंगे किसी स्टेट को डिपेंडंसी से लिंग करेंगे किसी state को joke point से link करेंगे किसी state को हम security से link करेंगे किसी state को हम geopolitics से link करेंगे किसी state को हम efficiency से link करेंगे और किसी state को हम volume से link करेंगे ठीक लेकिन किसी इस थमस को environment से किसी को connectivity से किसी को dependency से किसी को joke point से किसी को security से किसी को geopolitics से किसी को efficiency से और किसी को volume से link करेंगे easily समझा गया अब हमाई अगर link करना था तो हमने सबसे पहले एक approach मनाई कि हम पहले इस पे खेलेंगे इस पे पुड़ा खेल खेलेंगे इन points पे पुड़ा खेलेंगे answer का लेकिन इसके answers को लिखने से पहले अब हमने देखा कि volume के लिए हमारे पास दो एक state से link के लिए और क्या इस्टमस से link के लिए अब efficiency के लिए point मेरे पास है उसको हमने driver state से link किया जो UK and France के बीच में है और स्टमस और switch को connect किया जो योरोप और Asia के बीच की बात करता है जो short cuts की बात करता है इसकी geopolitics के अगर बात आई तो यह international world है जो international relation में आप अपड़ते हैं यह Turkish state को लिया जो इसकी इस से link के ब्लैक्सी से और इस तमसा पनक्का को लिया उसको trade agreement से लिख किया यह हमारे इंटाइंसा trade points में आने वाले दो एक state और एक इसके बारे में बता के हम अपने answers को बहुत easily complete कर सकते हैं अचा security की अगर बात आई तो state of home rose की बात आ गए और इस तमसा और कोरियंत की बात आ गए तो यह trade की बात करता है military moments पे जिसे आई union and agency की बीच में इंवार्मेंट की अगर आता गए तो हमने उसको state of डिब्राल्टर से और करा कैनल से लिंग किया पढ़ना वाली तो बहा के लिए अच्छा state of डिब्राल्टर से अगर लिंक के हमने connectivity को भी उसको Mediterranean Sea और Atlantic Sea से दिखा दिया अच्छा इस्थमस ओफ इस्थमस ओफ मसफ इंडियन इपक इग्जांपल और कर तो कि एक सुर्ण है कि मैं पाणी पीने तो इसको अगर हम कनेक्टिविटी की बात है तो state of डिब्राडथ rs दिखी और leaning ओम मेडिटेरिनेनिंझ सीар मेडिटेरिंसालिंक की बीच का बbitda और इस्थमस ओफ ते हुएं बारें तेपक के बारे में बात की तो इसको गलफ और मक्सिको औन पैसीफिक ओसीन की बात बताया और dependency में अगर बात आई अगर dependency पे बात आई तो state of मलग का file import के लिए जो points की बात आई तो इपराटर का ही point add कर सकते थे और इस थमस की बात आई तो इस थमस की बात आई तो इस थमस और पेरे कॉप पेरे कॉप अगर आपको ये इस थमस और states की जानकारी नहीं अगर आपने इस थमस और states के बारे में proper जानकारी लेके पढ़ाई नहीं करी है तो आपको ये question करने में problem आ सकती है क्यों जैसे पिछले questions में हमने क्या देखा पिछला question जिसे मैंने पहले question में क्या देखा तो सबस्टे पहले वाले question में हमने देखा कि कि इस तरीके से ये एक approach follow करी और इस approach में हमने बहुत सारे questions करने का प्रयास किया जैसे ये approach मैंने reasonable climate की लिए और reasonable climate पे पूरी approach follow करी और same question को किया, उसी question को इस पे भी किया, उसी approach के साथ, फिर उसी question को, इस question को उसी approach के साथ किया, फिर इस question को भी same approach के साथ follow करने का प्रयास किया, आप नहीं देखता, इत्मॉस्पेरिक composition, solar radiation, temperature, humidity, air pressure, oceanic pressure, सेम चीजों के बात करी, ठीक, यह दूसरा question मैंने लिया, उस पे मैं इनने deep में discussion किया था, यह खैर, पिछली classes अगर आपने अटिन करी है, तो आप समझेंगी writing पर मत जाना, तेजी से आपको content देना होता है, क्योंकि घंटे पर आप बैठेंगे नहीं दो questions के लिए, इसलिए तेजी से आपको content देना होता है, इस होज़े से मैं तेजी से समझा और हर state पे, जियान से, मैं जो बोल रहा हूँ, अब पूरा focus सुनने पे रखिएगा, हर state पे और हर स्थमस पे link करना है आपको in points से, जैसे कोई भी आप state उठाएए, उसको environment से समझने का प्रयास कीजिए, उसको connectivity के condition से समझने का प्रयास कीजिए, उसको dependency के condition में समझने का अब ये भी नहीं है कि जैसे geopolitics, efficiency और volume के इन सब पे आप इस सारे points पे कोई भी state का मालीजे, state और मलक्का उठाया आपने, इसको इसको environment के नजरिये से देखा, connectivity के नजरिये से देखा, security के नजरिये से देखा, efficiency, volume, अब आप देखने का प्यास का रहा है लेकिन connectivity के नाम पे इसा कुछ खास नहीं है, तो उस जबर्दस्ती नहीं फिर उसको notes में अट कर लेना है, तो आप security अटा कि जियो-politics वाले points को add करिये, efficiency वाले points को आप add करिये, इस तरीके से आपको add करते हुए आगे बढ़ना है, तो कि आप क्या करेंगे, यदि आप बिना उसके आगे बढ आप इसको मैंने geopolitics से पढ़ाया है, अब तरकिष इस्टेट को geopolitics से पढ़ाने कबार आप इसको जड़ा efficiency से बना कर देखिए, notes made करिए, google करिए, समझने का प्रयास कीजिए, connectivity के माध्यम से समझने का प्रयास कीजिए, environment के माध्यम से समझने का प्रयास कीजिए, तो कहीं न आपका जो knowledge base है, वो increase हो जाएगा, knowledge base increase हो जाएगा, आपके notes में point add होना शुरू हो जाएगे, आपके notes में point add होना शुरू हो जाएगे, अच्छा, इन points के add होते ही, आपकी सबसे खास बात क्या हो जाएगी, कि environment, connectivity, dependency, absence of choke points, security, geopolitics, efficiency and volume, इन पे हम deep में हमारे पास content होगा Qusywn है, विस में खनी सदेल के असमान वित्रण के पव आयाम इंप रखार में प्रтуर्ट पर चल जाएगे, इसके दब multi-dimensional simplicity, इसके मीचिदा अचले kitaugh, जब्दी multi-dimensional simplicity percentage, इसके लिए। इस समय खानिश देल के असमान वित्रम के बहु आयामी प्रभावों पे जर्चा करने हैं, इन जारे कोस्टिन्स को बहुत दीप में डिस्कॉस करने हैं, अब आपको क्या समझ रहा है, जब्धी मल्टी जब भी मल्टी डामेंशनल इंप्रिचेश की बात होगी, आप कौन सी इप्रोज लेके चलेंगे, यस प्रोज इस फेपर वाइज इप्रोज आपके चलनीगे, किस प्रोज इचेश की चलनीगे, अब ज्यान से, अगर Jesus One की बात हो तो आपके सामें посмотр से points आइंगे, इसकी बात हो रही है खनी स्थेल के असमान वित्रन खनी स्थेल के असमान वित्रन है स्थ おचक्त हो, जब Jesus One की बात हो रही है तो क्या हम वहाट पेगू? जियोग्राफिकल डिस्टिबूशन पर बात नहीं करते हैं क्या हम उसके तोसल इंपैक्ट पर बात नहीं करते हैं अगर जी एस्टू की बात आएगी तो क्या हम अगर जी एस्टी पर बात करें तो क्या हम अगर जी एस्टी पर बात करें तो क्या हम इस और के concept पे अगर हम बात नहीं कर सकते और अगर हम पॉइंट जा रहा थे इसको मैंने बाद में बताया क्या हम इतनों हमी के बात नहीं कर सकते हैं इकनामी में impact की बात नहीं कर सकते हैं क्योंकि oil distribution की बात हो नहीं ठीक है फिर उसके बाद environment impact की बात नहीं कर सकते हैं फिर क्या हम science और technology से लेके impact की बात नहीं कर सकते हैं क्या हम internal security को लेके बात नहीं कर सकते हैं जान से बता है अब अगर क्या है पहले तो हमें जी एस वन तो वी फॉर वाइस चल रहा है और मल्टी डैमेंशनल मल्टी डैमेंशनल इंप्लीकेशन की बात करनी है और मल्टी डैमेंशनल इंप्लीकेशन की बात कर रहे है किस पे किस पे किस पे किस पे अनिवेंट डिश्टिप्यूशन ऑफ मिन्रल ओल इन दा वर्ल कौन से distribution की बात हो रही है अनीवन पहले तो कैसा है असमान की तरण है इसका अर्मिंगल ऑल का इंदा वर्ड की ज्यान से देखें पहले तो multi damage का इंप्लिकेशन की बात हो रही है तो किसके multi-dimensional implication की उसके multi-dimensional जी एस वन पर जी एस टूपर जी एस टी पर जी एस ती पर जी यह लिए मल्टी डैमेंशनल एप्रोच असमान वित्रन की बात हो रही है किसके मिंडलाइब की तो अब जड़ा हम इस पे बात करें थोड़ा सा अब अगर मैं सिर्फ अब इसमें content हो नहीं मैं समझाता हूँ आपको सिर्फ अब content आप निकाल लीजेगा थोड़ा सा अगर geographical distribution की बात हो रही है GS1 में geographical distribution की बात हो रही है तो हम resources की बात कर सकते हैं अशा resources की बात कर सकते हैं social impact की बात आएगी तो population से लिंक कर सके देख सकते हैं quality of life पे बात कर सकते हैं कि अगर geopolitical की बात आएगी तो geopolitical की बात आएगी conflict से हम बात कर सकते हैं लाई जगरे से बात की जा सकती है जड़ाई जगरे में strategic alliance की बात कर सकते हैं अच्छा यह strategic alliance की बात कर सकते हैं जैसे मैं समझाता हूं जर इसमें strategic alliance की बात कर सकते हैं और transfer उसकी बात कर सकते हैं जैसे International Relations में OPIC की बात कर सकते हैं Organization of petroleum exporting की बात कर सकते हैं और डिपलोमेसी की बात कर सकते हैं और Transparency की Accountability की पार-दरसिता के बारे में बात की जा सकते हैं अग जीस्थी में अगर आते हैं तो सीधे Economics में Wealth Implication, Wealth Generation, Price, Dependency, Pollution, Oil Split, Technologies, Alternative जो हैं पिस civil unrest के बारे में बात की जा सकती है, infrastructure के बात की जा सकती है, internal security के बारे में बात की जा सकती है, और जब GS4 की बात करते हैं, तो नयतिकता की समानता की उसके बाद rights की बात की जा सकती है, समानता की बात की जा सकती है, transparency, accountability, इन सब के points पे बहुत deep में हम discussion कर सकते हैं, इस questions को ल कि इन इतने सारे आयामों में बहुत डीप में विधिवत तरीके से चर्चा की जा सकती है इस question को अब आपको घर पे करना है मैंने GS1 के perspective में भी बोला है GS2 के perspective, GS3, GS4 और इसको हम next answer rating class में discuss करेंगे लेकिन discuss करने से पहले आपको समझना क्या है, discuss करने से पहले आपको समझना यह है कि जब भी multi-dimensional की बात आए आप GS wise paper चलिए GS1 में जो dimensions है, GS2 में जो dimensions है, GS3 में जो dimensions है GS4, सभी dimensions को cover करते हुए आगे बसकते है फिलार के इस class में इतना है मिलते हैं इस class में तक तक इने thank you to everyone यह आप चाहें तो इसको थोड़ा सा प्रेज कर सकते हैं, मिलते हैं next class में और अभी answer writing continue करते रिए freelance की free focus करना है तो आप freelance में भी focus कर सकते हैं